ओके अलो प्रेंट कैसे हुआ आप सब में विशी और आप देखरें बाउंटू इनियर सीट्यूब चैनल तो इस वीडियो में निप्टी एंड बैंक निप्टी का टेक्निकल एनालीसिस करेंगे और उसके सपोर्ट एंड रेजिस्टनस फाइंड करने के कोसिस करेंगे और द दोस्तों अभी तक आपने अमारी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए क्योंकि हम ऐसे वीडियो अरोज अर दिन लेते आते हैं और जब आज में गंटे वाला बटन है उससे जरूर दबा दीजिए जिसको आपको अमारी नॉटिफ के चार्ट के उपर तो पहले वीकली अनालीसिस करते बाद में वंडे का अनालीसिस करते तो हाल फिलाल आप जो लाश्ट कैंडल देख रहे हुआ आपको इसमें ग्रीन दिखाई दे रहे हैं मतलब यह बूलीस था इस वीक पूरा मतलब जो में जो ट्रेंड होता है वह वाद में मैं MSA डी देखो तो MSA लफिलाल पोजीटीव ही है और जो इसमें था कि लास्ट जो वीक था उसमें आपको इस्टोग्राम रेड कलर का मिल रहा था यह रेड तो इस वीक में यह आपको ग्रीन कलर में भी मिल चुका है तो जो ओल ओवर परफॉमस देखे वीकली तो जो हमारा निप्टी है वो आपको एक बूलिस में देख रहा है बाद में हम इसको अगर यह क्या है कि वन डे पे देखे तो वन डे पे क्या होता है वो देखेंगे तो मैं इसको वन डे पे सिप्ट कर लेता हूँ तो वन डे पे आते तो पहले हम क्या है कि इसका जो में तो जो मेन ट्रेंड आपको निप्टी में एक अपसाइड हुआ दिखेगा बाद में जो भी हारे साइए वह देख लेए तो जो आरे साइक का लेवल हो 67.45 मतले भी अभी हाल फिलाल और बोर जोन में नहीं है लेकिन आगे जाकि यह हो जाएगा आइधिंक यह और बोर जोन मे से इस्टोग्राम भी पोजिटिव बना रहा है तो हो सकता है आगे आने वाले दिनों में यह आपको मसेडी ऐसा बता रहा है कि बुलिस रह सकता है तो अब हम देखते हैं इसके कौन से सपोर्ट हैंगे कौन से रजिस्टन्स होगी तो अगर मैं निप्टी के बात करूँ ज होता है कि एक ट्रेंड मिलता है बाद में रिट्रेस करता है पूल बेक करता है करेक्शन करता है जो भी आप बूलो वह करके फिर से अप जाता है अगर ऐसा कुछ देखने को मिला तो आगे आने वाले टाइम में 12,160 का लेवल आपके लिए सपोर्ट के तरह वर्क कर सकता है अगर यह इसके नीचे चला गया तो जो हमारी के आए कि राइजिंग सपोर्ट लाइन है उस पे यह वर्क कर सकता है मैंने यह दो पॉइंट ड्रो करके एक लाइन बनाई है और बाद में अगर यह इसके नीचे आता है जो 12,160 का लेवल अगर इसके नीचे आता है तो इस ल हुआ तो जो मेरा नेक्स्ट सपोर्ट होगा वह 11,830 का लेवल होगा अगर 11,830 के लेवल पे कोई बाइसाइड ओपर्चूनिटी मिलती है आपको तब आप वहां से बूलिस में आ सकते हूँ तो यह होगा यह सपोर्ट जो आपको नेक्स्ट वीके में काम में आ सकते हैं अ वहां से सेल कर सकते हैं मतलब नेक्स्ट वीं में आ सकते हो और दूसरी जो डूसरी ईसर रजिश्टन्स में इसके आ सपास आ रहे ही है तो मतलब यह क्या है कि एक सपोर्ट हो सकता है यह दोंग Mayrous आ सकता है अगर कि ये 12,350 के आसपा जा रहा है एप्रोक्स बोल रहा हूँ तो अगर वहां आपको कोई ऐसा साइन मिले कि यहां से नीचे जा सकता है BRS view में आ सकता है तब आप वहां से निप्टी में BRS view में आ सकते हैं अगर यह इसको break करके ऊपर चला गया तो जो मेरा पहला resistance होगा main resistance वो 12,400 का level होगा तो 12,400 का level होगा वो मेरे resistance की तरह work करेगा अगर वहां से कोई reversal sign देखने को मिलता है in future तब हम वहां से sell side entry ले सकते हो मतलब निप्टी में BRS view में आ सकते अगर यह इसको break करके ऊपर चला गया तो जो मेरा final resistance होगा वो 12,560 का level होगा अगर यह 12,560 के level पे आसपास से आपको एक BRS view में दीखता है तब आप वहां से sell side आ सकते हैं और जो main बात है यह देखो इधर sub line एक साथ कठी हो रही है तो हो सकता है जो 12,350 से लेके 12,400 का जो zone होगा वो आपके लिए important होगा मेरे लिए तो important है अगर आपको सही लगता है तो आप थोड़ा wait कर लो वहां proper confirmation लो उसको break करके up पर जाने दो यह वहां देखो कोई reversal लिखत है आपको तो वहां से आपको pullback, return, correction मिल सकता है आगे आने वाले दिनों में तो जो 12,350 से लेके 12,400 का जो zone है वहां आप अपनी नजर रखे वहां देखे क्या होता है अगर आपको कोई opportunity मिलते तब आप वहां से sell side या उसको break करके उपर निकल जाता है तब buy side entry ले सकते हो मत चुके bank nifty के chart के उपर तो जो आपको bank nifty दीख रहा है जो उसका main trend है वो आपको एक up trend में ही दीख रहा है तो इसमें मैं RSI की बात करूँ तो जो RSI हो हाल फिला 65.14 पे है मतलब यहां भी हाल फिला और बूर जोन में नहीं है वन विक के हिसाब से यह वन विक का chart है बाद मे हम MSCD की बात करें तो MSCD positive crossover है जो इसका Instagram है वो भी positive में है तो आगे आने वाले दिम में MSCD और RSI के हिसाब से आपको थोड़ा सा upside देखने को मिल सकता है बाद में हम इसकी last candle की बात करें तो थोड़ी क्या है कि इसमें सेड़ो है लेकिन उतनी ज्यादा क्या है कि इससे बियोर इससाब से आपको जो bank निप्टी है वो bullish लग रहा है लेकिन देखते है कि one day में क्या है और उसके support and resistance find करते कि कौन से इसके support रहेंगे कौन से इसके resistance रहेंगे तो मैं इसको one day पे shift कर लेता हूँ बाद में वहाँ देखते है कि क्या होता है तो one day पे जब shift कर रहा हूँ में CDO क्या था कि पिछले कुछ दिनों के आए कि BRH बाद में अभी यह मतलब साथ में आ चुके हो सकता है कि next week में आपको क्या कि bullish cross over भी दे दे फिर से मतलब हो सकता है यह मैं इसा नहीं बूलूंगा हो गाई लेकिन हो सकता है अगर वहाँ कुछ आपने इसा देखने को मिलता ह तब आप इसमें bullish में आ सकते हो अगर आप indicator यूज करे हो तो लेकिन में indicator यूज करता हूँ तो बाद में हम देखते है कि इसमें आपके support कौन से रहेंगे resistance कौन से रहेंगे बेंग निप्टी में तो मान लेते अगर यह इधर से नीचे आये मान लेते मैं इसा बोल नहीं र तो जो क्या है कि previous जो upset आया था वो भी वहां से यह आया था तो हो सकता है आके आने वाले दिन में अगर यह नीचे आके यह red color की support line पे support लेके उपर जाता हुआ दिखे आपको तो आप इसमें bullish में आ सकते हो अगर यह इसको cross करके नीचे चला गया है तो जो हमारी next support line होगी 31,800 की होगी I think यह जब सायद यहां से नीचे आये तो यह दोनों एक साथ में आ सकती है तो देखनों क्या होता है आगे आने वाले दिनों में अगर आपको इस level पे कुछ मिल सकता है तो आप वहां से bullish आ सकते हो कोई reversal मिले तब की बात है अगर यह इसको भी break करके नीचे आ तो थोड़ा ही नजदी के वह होगा 3700 का लेवल अगर यह 3700 के लेवल से भी कोई अपसर जाने का signal देता है तब भी आप वहां से bullish में आ सकते हो बेंग निप्टी में तो यह थे हमारे support जो आगे आने वाले दिनों में आपको काम आ सकते है अब हम resistance की बारे में बात करते खड़ा है उसके थोड़ा ही उपर मेरा पहला resistance है पहला resistance नॉर्मली मेरा क्या एक राइजिंग रजिस्टंस लाइन अगर यह resistance लेकर नीचे आने का sign देता है तब आप वहांसे BRS view में आ सकते हैं, अगर यह इसको break करके ऊपर चला गया, तो जो मेरा पहला resistance होगा, वो 33,200 का होगा, अगर यह 33,200 जो यह line है, उसकी बाद कर, अगर यह 33,200 पर कोई reversal sign दे के नीचे आने का sign देता है, तब आप वहाँ से BRS view में आ सकते हो, अगर यह इसको भी break करके ऊपर च तो आप वहाँ से BRS view में आ सकते हो, तो आपको देखना पड़ता है, आपके support and resistance के पास कोई ऐसी हरकत करता है, कि वहाँ से reverse हो रहा है, तब आप वहाँ से bias sell कर सकते हो, तो यह था हमारी और से nifty and bank nifty का technical analysis, इसमें आपको support मिले, resistance मिले, और यह support और resistance के पास क्या है, कि कु या कोई ऐसा sign मिले कि जहां से आपको bias sell करने का कोई signal मिले, तब आप वहाँ से bias sell कर सकते हो, मतलब BRS या bullish view में आ सकते हो, और मैं बता देता हो, यह मेरी analysis है, अगर आपको इसमें कुछ सहीं नहीं लग रहा, तो आप अपनी खुद की analysis कीजिए, बाद में उसके उपर कोई decision लीजिए, तो दोस्तों ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छे लगे हो, तो please यारो like, comment and subscribe कर देना, आप like comment करोगे, तब ही तो हमें motivation मिलेगा, और यह से वीडियो आगे ले कहेंगे, so please यारो like, comment and subscribe कर देना, चलिया मिलते हैं अपने next वीडियो में, तब तक के लिए ट goodbye, joy, in